Hello friends, welcome to my channel. आज हम आपको ये दो कलर का बहुत प्यारा सा डिज़ाइन बताने वाले हैं। ये देखने में जितना प्यारा है बनाने में भी आसान है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं।
चलिए बनाना स्टार्ट।
मैंने आपको समझाने के लिए इसमें बारह फंदे डाले हैं। सबसे पहली लाइन है एक बिना बुने, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे और लास्ट वाला फंदा भी उल्टा ही बुनेंगे। ये हमारी फर्स्ट लाइन हो गई फ्रेंड्स। सेकंड लाइन देखिए, एक बिना बुने, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, लास्ट वाला फंदा उल्टा बुनेंगे। दो लाइन कंप्लीट हो गई फ्रेंड्स। देखिए अब हमारी थर्ड लाइन है, एक बिना बुने, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, लास्ट के तीनों फंदे उल्टे बुनेंगे। हमारी थर्ड लाइन कंप्लीट हो गई है। अब देखिए फोर्थ लाइन है हमारी। देखिए अब हमारी फोर्थ लाइन है, एक बिना बुने, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो उल्टे फंदे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, लास्ट वाला फंदा उल्टा बुनेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारी चार लाइनें कंप्लीट हो गई हैं। अब पांचवी लाइन में हम दूसरा ऊन ज्वाइंट करेंगे। फ्रेंड्स अब हमारी पांच पांचवी लाइन है। देखिए हम दूसरा ऊन लगाएंगे इस तरह, एक, दो और ये तीन फंदे सीधे। देखिए इस तरह। फिर ये देखिए एक और दो बिना बुने, दो फंदे सीधे, एक बिना बुने, दो बिना बुने और लास्ट वाले तीनों फंदे सीधे बुन देंगे। इस तरह से हमारी पांचवी लाइन कंप्लीट हो गई फ्रेंड्स। अब देखिए छठी लाइन बहुत इजी है। एक बिना बुने, दो फंदे उल्टे, ये दो फंदे बिना बुने, फिर दो फंदे उल्टे, ये दो फंदे बिना बुने और लास्ट के तीनों फंदे उल्टे बुन देंगे। देखिए हमारी छह लाइनें कंप्लीट हो गई हैं। देखिए फ्रेंड्स हमारे छह, अब हमारे सातवीं लाइन है। देखिए पीले से ही बुनेंगे अभी पूरी लाइन आपने फ्रेंड्स इस पीले से सातवीं लाइन को सीधी बुननी है इस तरह। देखिए हमने सातवीं लाइन पूरी सीधी बुन ली है फ्रेंड्स। अब आठवीं लाइन है, एक बिना बुने, दो फंदे सीधे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, लास्ट के तीनों फंदे उल्टे बुनेंगे। ये हमारी आठ लाइनें हो गई हैं। देखिए अब नवी लाइन है, एक बिना बुने, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी, दो फंदे सीधे के बाद फ्रेंड्स धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, लास्ट के दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ और लास्ट वाला फंदा उल्टा बुनेंगे। देखिए इस तरह। अब हमारी देखिए अब हमारी दसवीं लाइन है, एक बिना बुने, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, लास्ट वाले तीनों फंदे उल्टे बुनेंगे। देखिए फ्रेंड्स अब हम ग्यारहवीं लाइन बुनेंगे ब्लू कलर से, एक सीधा फंदा और ये देखिए एक और ये दो उतार लेंगे, धागा अपने धागा पीछे करके फिर दो सीधे इस तरह, दो बिना बुने, फिर दो फंदे सीधे, दो बिना बुने और लाके इस तरह से फ्रेंड्स दो सीधे आपने उतार लिए बिना बुने और लास्ट वाला फंदा उल्टा बुनेंगे। देखिए बारहवीं लाइन है फ्रेंड्स, एक बिना बुने और ये दो फंदे इसी तरह उतार लेंगे और ब्लू से हम दो फंदे इस तरह उल्टे बुनेंगे। इसको इस तरह उतारेंगे, दो फंदे उल्टे, फिर इन दो फंदों को उतारेंगे और लास्ट वाले फंदे को उल्टा बुनेंगे इस तरह। अब हमारी तेरहवीं लाइन एक बिना बुने और देखिए ब्लू से आप सारी पूरी लाइन आपने सीधी बुननी है। देखिए तेरहवीं लाइन पूरी सीधी बुन गई है। अब देखिए देखिए तेरह लाइन कंप्लीट हो गई। अब चौदहवीं लाइन है फ्रेंड्स, एक बिना बुने, धागा पीछे, दो सीधे फंदे, धागा अपनी तरफ, दो उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो उल्टे, धागा पीछे, दो सीधे फंदे, लास्ट वाला फंदा उल्टा बुनेंगे। देखिए देखिए फ्रेंड्स अब हमारी पंद्रहवीं लाइन है, एक बिना बुने, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, लास्ट वाला फंदा भी उल्टा बुनेंगे। हमारी पंद्रह लाइनें हो गई फ्रेंड्स। अब देखिए हमारी सोलहवीं लाइन है। अब हमारी सोलहवीं लाइन है, एक बिना बुने, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, लास्ट वाला फंदा उल्टा बुनेंगे। देखिए इस तरह से फ्रेंड्स हमारा डिजाइन कंप्लीट हो गया है। ये देखिए बस आपने फ्रेंड्स पांचवी लाइन से लेकर सोलह लाइन तक रिपीट करना है और जितना बड़ा डिजाइन बनाना चाहती हैं आप उतना बड़ा डिजाइन बना सकती हैं। और अगर आपको ये हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thanks for watching.